नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं पत्रिकाएं, पुस्तक और लेखक देखने वाले हैं। और ये आपका घटना चक्र जो आपका न्यू एडिशन आया हुआ है वहाँ से हमने इसको लिया है। देखिए जो आपका 68 Bpsc का एग्जाम होने वाला है, ये इसका फेमस क्वेश्चन है, यानी पत्रिका और उसके लेखक जो आपका क्वेश्चन है दो से तीन क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में हमेशा देखने को मिलता है। आप जो 67 Bpsc का एग्जाम हुआ है आप उसको उठा कर देखेंगे तो आपको दो से तीन क्वेश्चन जो है आपको हमेशा देखने को मिलता है। तो आप इस टॉपिक जो है क्लियर करके जाइएगा। अगर आपके पास घटना चक्र है तो आराम से इसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो हम इसका पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा देंगे, आप वहां से भी इसको अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। अगर हम बात कर लेते हैं इसमें कितना क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इसमें करीबन एक सौ इक्यानवे प्रश्न है और आज हम देखने वाले हैं सौ क्वेश्चन। पूरा वीडियो को देखिएगा, एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है। यहाँ से एग्जाम में प्रश्न डायरेक्ट आपको देखने को मिलता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये सब आपको प्रश्न जो है एग्जाम में पूछा हुआ है। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? तो इसमें हम पूछ रहा है कि कौन इसमें सही है। तो देखिए अगर हम बात कर लेते हैं एनी बेसेंट का जो न्यू इंडिया है ये आपका सही सुमेलित हो जाएगा, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। इसका हम डिस्कशन भी देखते चलेंगे। एनी बेसेंट ने अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की तथा वर्ष उन्नीस सौ सात में इन्हें थियोसॉफिकल सोसाइटी का अध्यक्ष जो है चुना गया। वर्ष उन्नीस सौ चौदह में इन्होंने कॉमन यानी कॉमनवेल्थ तथा न्यू इंडिया पत्रों का प्रकाशन शुरू किया। हिंदू स्वराज जो है आपका यानी हिंद स्वराज महात्मा गांधी की पुस्तक है तथा इंडिया विंस फ्रीडम जो है अबुल कलाम आज़ाद की कृति है। आगे है बापू my mother शीर्षक जो है स्मरण किसने की, आ, किसने लिखा था? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मनु बहन। याद रखेंगे मनु बहन। बापू ये सब तो वही है आपका, डिस्कशन भी वही सेम है। इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक जो है आत्मकथा किसका है? तो अभी मैंने इसके पहले ही आपको बताया है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। गीता रहस्य नामक ग्रंथ जो है किसके द्वारा लिखा गया है? देखिए गीता रहस्य की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो ये हमारा बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ये लिखा गया है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जो है तिलक ने लिखी है? तो गीता रहस्य, गीता रहस्य ऑप्शन नंबर बी। ये देखिए आपका तिरपनवे Bpsc, पचपन पचपनवा जो आपका Bpsc प्री में सभी आपका प्रश्न यहाँ से आता है। श्री भगवत गीता रहस्य के लेखक कौन थे? तो ये आपके हो जाएंगे बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। अरविंद घोष ने लिखा था क्या? तो अरविंद घोष की बात कर लेते हैं तो the life divine हो जाएगा, the life divine option number D. अब इसको समझते हैं। वर्ष उन्नीस सौ पाँच में हुए बंगाल विभाजन की अरविंद घोष ने अपने पत्र में यानी पत्र वंदे मातरम द्वारा कड़ी आलोचना की, जिसके कारण वर्ष उन्नीस सौ आठ में उन्हें जेल में बंद कर दिया गया, जहां पर उन्होंने आत्म यानी आध्यात्मिक ग्रंथों का अध्ययन किया। वर्ष उन्नीस सौ दस के पश्चात अरविंद घोष राजनीति से संन्यास लेकर पांडिचेरी में रहने लगे। महान चिंतन चिंतक एवं विद्वान लेखक की तरह जो है देखा जाए तो यहाँ पे देखिए बोला गया है कि महान चिंतन एवं विद्वान लेखक की तरह अपने पौंडीचेरी की एकांतवास में उन्होंने अनेक ग्रंथों की रचना किया, जिनमें मुख्य है the life divine, the ideal of human unity और एसेस ऑन the Gita, ये इन्हीं के द्वारा लिखा गया है। 19वीं शताब्दी का प्रथम इतिहासकार जिसने राजस्थान की सामंतवादी व्यवस्था के बारे में लिखा वह कौन था? तो आपके हो जाएगा colonel James Tod, colonel James Tod जो है इसका उत्तर हो जाएगा, याद रखेंगे। हम क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है। वैसे क्वेश्चन भी हमारा बहुत सेलेक्टेड है तो क्वेश्चन बहुत ज़रूरी है आपके लिए। अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका विटाल विध्वंसक किसके द्वारा जो है प्रकाशित किया गया था? तो इसका ऑप्शन आपका ऊपर दिया हुआ है, इसका ऑप्शन हमारा हो जाएगा गोपाल बाबा वलंगकर हो जाएगा। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, यानी कौन इसमें हमारा गलत है। देखिए जो हमारा अनहैप्पी इंडिया जो है बाल गंगाधर तिलक, यही हमारा यहाँ पे गलत हो जाएगा। बाकी दुर्गेश नंदिनी जो है बंकिम चंद्र चटर्जी सही है, इंडिया विंस फ्रीडम जो है अबुल कलाम आज़ाद सही है, poverty and un British rule in India जो है दादा भाई नौरोजी। अगर हम बात कर लेते हैं अनहैप्पी इंडिया के बारे में तो इनके जो लेखक है दोस्तों तिलक नहीं है बल्कि लाला लाजपत राय थे, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। आगे है निम्नलिखित में से कौन poverty and un British rule in India, तो अभी मैंने आपको बताया है दादा भाई नौरोजी के द्वारा ये लिखा गया है, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यानी कौन इसमें गलत है, तो गलत की बात कर लेते हैं हम इस पर। देखिए जो गलत हमारा है के के अजीव जो है the man who divided India, ये गलत हो जाएगा, रफ़ीक जकारिया यहाँ पे होना चाहिए। बाकी Larry Collins and Dominique Lapierre की बात कर लेते हैं, फ्रीडम एट मिडनाइट हो जाएगा। उसके बाद दुर्गा दास आपका India from Curzon to Nehru and after हो जाएगा। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो हमारा इंडिया विंस फ्रीडम इसका उत्तर हो जाएगा। आगे है the man who divided India पुस्तक के लेखक कौन है, तो रफ़ीक जकारिया, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित को सुमेलित करके बताइए इसमें सही उत्तर क्या होगा, तो देखिए इसका उत्तर जो है हमारा दोस्तों इंडिया विंस फ्रीडम की बात कर लेते हैं तो Abul Kalam Azad, runs and ruins की बात कर लेते हैं तो सुनील गावस्कर हो जाएगा, यंग इंडिया की बात कर लेते हैं तो महात्मा गांधी, न्यू इंडिया आपका हो जाएगा एनी बेसेंट। आगे हमारा है इसमें भी आपका मिलान करके बताना है तो हम इसको भी देख लेते हैं। तो हमारा उत्तर यहाँ पे देखिए the story of my deportation की बात कर लेते हैं तो ये हमारा लाला लाजपत राय, गीता रहस्य Bal Gangadhar Tilak, a nation in making की बात कर लेते हैं तो Surendra Nath Banerjee, India wins freedom ये आपका हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, इसका उत्तर हो जाएगा।
आगे हमारा प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? संपादक, लेखक, अखबार, पत्रिका, पुस्तक के बारे में दिया गया है। तो इसका उत्तर देखिए गोपाल कृष्ण गोखले सत्याग्रह, जो कि ये गलत है। बाकी अरविंद घोष का वंदे मातरम, एनी बेसेंट का न्यू इंडिया, महात्मा गांधी का जो है यंग इंडिया सही है। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। महात्मा गांधी द्वारा लिखित पुस्तक का नाम जो है दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह है, इसको भी आप याद रखेंगे। आगे है निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित है? तो देखिए लेखक दिया गया है और आपका यहाँ पे पुस्तक दिया गया है। तो इसका आंसर जो है हमारा रफ़ीक जकारिया जो है the man who divided India जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट है कि इंडियन अनरेस्ट का लेखक जो है कौन था? तो ये आपका हो जाएगा वैलेंटाइन सिरोल। वैलेंटाइन, ये देखिए आपका उनतालीस Bpsc प्री में आपका प्रश्न पूछा हुआ है, तो पूरा प्रश्न देख के जाइएगा दोस्तों, यहाँ से आपका उम्मीद है कि प्रश्न आ सकता है। तो देखिए यहाँ पे देखिए आपका बोला कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो है ये आपका हो जाएगा a nation in the making हो जाएगा। एम के गांधी ये आपका हो जाएगा हिंद स्वराज, ठीक है, हिंद स्वराज हो जाएगा। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जो है ये आपका हो जाएगा the Indian struggle. Lala Lajpat Rai जो है आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर मतलब तीसरे में जाएगा ऑटो बायोग्राफिकल राइटिंग्स, ठीक है, आत्मचरित्रात्मक रचनाएं हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि a nation in the making नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये आपके हो जाएगा Surendra Nath Banerjee, option number B. निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? तो कौन इसमें हमारा गलत है? देखिए जवाहरलाल नेहरू जो हमारा हिंद स्वराज, यही हमारा गलत हो जाएगा। बाकी Maulana Abul Kalam Azad India wins freedom सही है, सुभाष चंद्र बोस जो है इंडियन स्ट्रगल सही है, लाला लाजपत राय जो है हमारा अनहैप्पी इंडिया सही है। ठीक है, तो हिंद स्वराज आप सभी को पता ही होगा, महात्मा गांधी अठारह सौ उनहत्तर से अड़तालीस में हिंद स्वराज की रचना किया था, तो इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। आगे हमारा प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक जो है लिखा गया था, तो इसका ऑप्शन हम देख लेते हैं। देखिए इसका ऑप्शन जो है हमारा हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस के द्वारा ये लिखा गया था, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसमें भी देखिए मिलान करके बताना है, पुस्तक और लेखक के बारे में दिया गया है, तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा ये आपका सी हो जाएगा। सी देख लेते हैं। देखिए इसमें जो history of the freedom movement in India की बात कर लेते हैं, तो इसका जो आंसर हमारा यहाँ पे सी दिया हुआ है, तो सी का मतलब यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों आपका पहले में हो जाएगा तारा चंद हो जाएगा। History of the freedom movement in Bihar ये आपका हो जाएगा ई में, यानी के के दत्ता हो जाएगा। आनंद मठ जो है ये आपका हो जाएगा बंकिम चंद्र चटर्जी हो जाएगा। और प्रिस प्रिसेप्ट ऑफ जीसस की बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा फादर बुल्के हो जाएगा। अवर इंडियन मुसलमान्स की बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा राजा राम मोहन राय।
आगे हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है, कौन इसमें गलत है? तो राधा कमल मुखर्जी अवध इन रिवोल्ट जो है गलत हो जाएगा। बाकी B D Savarkar the Indian war of independence, R C Majumdar जो है the sepoy mutiny and revolt हो जाएगा ऑफ अठारह सौ सत्तावन, एच बी चौधरी जो है आपका civil rebellions in the Indian mutinies हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। जो अवध इन रिवोल्ट की बात कर लेते हैं तो इसके पुस्तक के लेखक है आपके रुद्रांशु यानी रुद्रांगशु मुखर्जी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, इसमें भी आपका मिलान करके बताना है, तो 25 का हम देख लेते हैं फटाफट। बी डी सावरकर की बात करते हैं हम, तो the Indian war of independence हो जाएगा। आर सी मजुमदार ये आपका सी यानी the sepoy mutiny and the revolt of हो जाएगा। ए बी चौधरी की बात कर लेते हैं तो ये आपका civil rebellion in the Indian mutinies हो जाएगा। अशोक मेहता आपका हो जाएगा द ग्रेट रिबेलियन, ठीक है। चलिए आगे है, निम्न में से कौन सही सुमेलित है? तो तहजीब उल अखलाक सर सैयद अहमद खां, याद रखेंगे सभी लोग। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सुमेलित है, सही कौन सा है? देखिए सही की बात कर लेते हैं तो ये हमारा जो है हुआग टोए जो है आपका स्प्रिंगिंग टाइगर जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि स्प्रिंगिंग टाइगर, टाइगर जो है पुस्तक की जीवनी है, अभी मैंने आपको बताया सुभाष चंद्र बोस हो जाएगा। ऑप्शन जो है अट्ठाईस का बी सही उत्तर हो जाएगा। स्प्रिंगिंग टाइगर जो है पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो हॉग टोयो के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है, यानी सही कौन सा है? तो Bhagat Singh an introduction to the dreamland हो जाएगा। ऑप्शन हमारा तीसरे का जो है ए सही उत्तर हो जाएगा। बाकी सुभाष चंद्र बोस का यहाँ पे एक सेकंड, यहाँ पे क्या दिया गया है मैं देख लेता हूँ। यहाँ पे देखिए लिखा गया है सुभाष चंद्र बोस का इंडियन स्ट्रगल सही है, सचिंद्र नाथ सन्याल का आपका बंदी जीवन सही है, भगत सिंह का आपका मैं अनिश्चवादी क्यों हूँ ये भी आपका सही है। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें देखिए आपका ऑप्शन जो ए दिया गया Bhagat Singh the Indian sociologist जो है हमारा गलत है। बाकी सचिंद्रनाथ सन्याल जो है बंदी जीवन, लाला लाला राम शरण दास जो है आपका the dreamland सही है, भगवती चरण बोहरा की बात करते हैं the philosophy of बम सही है। आगे हमारा प्रश्न क्या है कि annihilation annihilation of caste का लेखक कौन है? तो doctor V R Ambedkar, option number B उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक युग में जो है सुमेलित है, सही कौन सा है दोस्तों? तो फ्रैंक मॉरिस जवाहरलाल नेहरू एवं बायोग्राफी, यानी जवाहरलाल नेहरू ए बायोग्राफी हो जाएगा। ऑप्शन हमारा यहाँ पे तैंतीस का सी सही हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है, गलत कौन सा है? तो देखिए फ्रैंक मोरेस की बात कर लेते हैं, India from Curzon to Nehru and after जो है गलत हो जाएगा। बाकी एस सी बोस जो है आपका इंडियन स्ट्रगल सही है। दादा भाई नौरोजी जो है poverty and un British rule in India सही है। राजेंद्र प्रसाद जो है आपका इंडिया डिवाइडेड जो है आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। देखिए India from Curzon to Nehru and after की बात कर लेते हैं, इसके जो लेखक हैं आपके दुर्गा दास हैं, याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? तो ये आपका हो जाएगा रफीक जकारिया जो है the man who divided India, याद रखेंगे सभी लोग। आगे हमारा प्रश्न है कि guilty man of India's partition पुस्तक जो है किसने लिखा है? तो doctor Ram Manohar Lohia, option number B सही हो जाएगा। इसमें देखिए समाचार पत्र दिया गया है, तो देखिए अगर हम बात कर लेते हैं बंगाली का, तो ये आपका हो जाएगा सुरेंद्रनाथ बनर्जी। बंगवासी की बात कर लेते हैं तो जोगेंद्र नाथ बोस हो जाएगा। वंदे मातरम आपका हो जाएगा अरविंद घोष। अमृत बाजार पत्रिका आपका हो जाएगा मोतीलाल नेहरू। नेक्स्ट हमारा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं है? तो जनता की योजना विनोबा भावे गलत है। बाकी लाहौर प्रस्ताव फजल अल यानी फजल उल हक सही है। पीर पीरपुर रिपोर्ट जो है राज मोहन राज मोहम्मद मेहंदी सही है। गांधीयन प्लान की बात करते हैं तो एस एन अग्रवाल यहाँ पे सही है। आगे है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? तो Ram Manohar Lohia the guilty man of India's partition सही हो जाएगा। इसमें देखिए लेखक दिया गया है और कृतियाँ दिया गया है, देख लेते हैं इसका। देखिए अगर हम बात कर लेते हैं बंकिम चंद्र चटर्जी जो है आपका हो जाएगा आनंद मठ, और माइकेल मधुसूदन दत्त जो है आपका हो जाएगा कैप्टिव लेडी, रविन्द्रनाथ टैगोर जो है आपका गोरा हो जाएगा, सरोजिनी नायडू आपका हो जाएगा the broken wings जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। गीतांजलि का अंग्रेजी संस्करण जो है प्रकाशित हुआ था तो सन 1912, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार दिया गया था कब? तो ये आपका 1913 में दिया गया था, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। इसमें लेखक और पुस्तक के बारे में दिया गया है तो हम इसको फटाफट देख लेते हैं। देखिए गांधी जी की बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा हिंद स्वराज, राम मनोहर लोहिया आपका हो जाएगा the wheel of history, Rajendra Prasad आपका हो जाएगा इंडिया डिवाइडेड, अबुल कलाम आज़ाद की बात कर लेते हैं तो इंडिया विंस फ्रीडम इसका उत्तर हो जाएगा। आगे है कि हिंद स्वराज किसने लिखा है, तो ये आपका हो जाएगा Mahatma Gandhi, option number D. पुस्तक इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक कौन है? तो A K Azad, option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा। इंडिया फॉर इंडियंस किताब जो है किसने लिखा है? तो सी आर दास के द्वारा लिखा गया है, ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा। ये देखिए आपका पैंसठवीं Bpsc में पूछा गया है।
महात्मा गांधी ने अपनी निम्न पुस्तकों में से किसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट को बांझ और वैश्या कहा है? ऑप्शन के हिसाब से हमारा यहाँ पे the sorry Hind Swaraj हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। गोखले माई पॉलिटिकल गुरु पुस्तक जो है किसने लिखा है? तो M K Gandhi, option number B इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसमें देखिए लेखक दिया गया है, पुस्तक दिया गया है, मिलाते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए राजेंद्र प्रसाद की बात करते हैं तो इंडिया डिवाइडेड हो जाएगा। दिलीप मुखर्जी आपका इन टेररिस्ट हो जाएगा। एस एन बनर्जी आपका नेशन इन मेकिंग हो जाएगा। महात्मा गांधी का माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ इसका उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? तो सही की बात कर लेते हैं तो इसमें आपका डी पी मिश्र की बात करते हैं, लिविंग एन एरा इसका सही उत्तर हो जाएगा। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? तो doctor Rajendra Prasad, option number B सही उत्तर हो जाएगा। प्रसिद्ध पुस्तक फाउंडेशन ऑफ इंडियन कल्चर के लेखक कौन है दोस्तों? तो Shri Aurobindo, Shri Aurobindo option number B उत्तर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने बहुविवाह नामक पुस्तक जो है लिखा है? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। इसमें देखिए लेखक दिया गया है और आपका यहाँ पे कृति दिया गया है, तो देख लेते हैं इसको सही तरीके से क्या इसमें मैच करेगा। तो देखिए अगर हम बात कर लेते हैं बंकिम चंद्र, तो ये आपका हो जाएगा नील दर्पण हो जाएगा। दीनबंधु का आपका यहाँ पे एक सेकेंड, बंकिम ये कौन सा नंबर है? चौवन नंबर है ना, तो चौवन का यहाँ पे आपका यहाँ पे सी दिया गया है। तो देखिए बंकिम चंद्र की बात कर लेते हैं तो आपका देवी चौधरानी हो जाएगा, दीनबंधु का आपका यहाँ पे नील दर्पण हो जाएगा, प्रेमचंद्र का आपका यहाँ पे शतरंज के खिलाड़ी हो जाएगा, ठीक है। और चंद्रकांता आ, मेरे हिसाब से देवकी नंदन खत्री का हो जाएगा, यहाँ पे देखिए दिया गया है चंद्रकांता देवनी देवकी नंदन खत्री जो है इसका उत्तर हो जाएगा। आगे है देखिए आपका पूछ दिया यहीं पर कि चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है, तो ये आपका हो जाएगा देवकी नंदन खत्री, ऑप्शन डी। आगे हमारा प्रश्न है, मिलान करना है तो देख लेते हैं। देखिए अमृत बाजार अमृत लाल नागर की बात कर लेते हैं तो अमृत और विष हो जाएगा। सुमित्रानंद पंत आपका हो जाएगा चिदम्बरा, शरद चंद्र चटर्जी जो है देवदास हो जाएगा और जयदेव का आपका हो जाएगा गीत गोविंद। नेक्स्ट हमारा है प्रसिद्ध पुस्तक दास कैपिटल लिखी गई है किसके द्वारा? तो कार्ल मार्क्स के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एम एन रॉय की उत्प्रवासी साम्यवादी पत्रिका थी? तो यह हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वैंगार्ड हो जाएगा। निम्नलिखित पुस्तकों में से किस पुस्तक का संबंध जो है भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास से जोड़ा गया है? तो यह आपका हो जाएगा आनंद मठ, याद रखेंगे आनंद मठ। उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी, यह आपका तिरालीसवें Bpsc प्री में पूछा गया है। निम्न में से कौन सी पुस्तक बंगाली देशभक्ति की बाइबल मानी जाती है? आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों आनंद मठ, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं, बोला कि स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई मखाराम गणेश देउस्कर की पुस्तक देशेर कथा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके बताना है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा एक और दो हो जाएगा। इस पुस्तक ने औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क की सहमोहक विजय के विरोध में चेतावनी दिया है। इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों तथा लोकगीतों को प्रेरित किया है, याद रखेंगे। आगे हमारा है क्रांतिकारी रचना चेतावनी रा चुंगढिया के रचयिता कौन थे? तो केसरी सिंह बारहठ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूलतः यानी मूल रूप में लिखा है, तो गुजराती भाषा में, ऑप्शन नंबर सी उत्तर हो जाएगा। माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के लेखक कौन है? सभी को पता है Mahatma Gandhi, option number D सही उत्तर हो जाएगा। हिंद स्वराज महात्मा गांधी द्वारा लिखा गया था कहाँ में? तो ये आपका गुजरात में लिखा गया था, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, निम्न में से किस वर्ष में एम के गांधी ने हिंद स्वराज लिखा है? तो ये आपका 1909 में लिखा है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रसिद्ध कृति क्या है? तो ये आपका हो जाएगा Bharat Durdasha, Bharat Durdasha, option number B. Andher Nagari Chaupat Raja नाटक जो है किसने लिखा है? तो बताइएगा आप कमेंट करके। इसका देखिए आंसर हमारा हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं, ठीक है। आगे हमारा है कि सुब्रमण्यम भारती किस भाषा के कवि थे? तो ये तमिल भाषा के कवि थे, ऑप्शन नंबर बी उत्तर हो जाएगा। भारत भारती के लेखक कौन है? तो मैथिली शरण गुप्त हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रकवि की उपाधि अपनी साहित्यिक कृतियों द्वारा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में सबल सहयोग हेतु निम्न में से किसे प्राप्त हुई थी? तो ये आपका हो जाएगा Maithili Sharan Gupt, option number A सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है, यानी कौन इसमें गलत है? तो नवीन चंद्र दास द्वारा लिखित नाटक नवाब बंगाल के अकाल पर आधारित था, जो कि गलत है। बाकी नीलदर्पण नील की खेती करने वाले किसानों के शोषण पर आधारित नाटक था। घासी राम कोतवाल नाटक नवीन नामक नाटक के लेखक का नाम विजय तेंदुलकर है। बाकी उर्दू रंगमंच फारसी थिएटर पर बहुत अधिक आधारित हुआ करता था, ये भी हमारा सही है। आगे हमारा है कि संघर्ष की ओर पुस्तक के लेखक कौन है? तो Jayaprakash Narayan, option number C सही हो जाएगा। प्रिजन डायरी पुस्तक के लेख किसने लिखा है दोस्तों? तो जयप्रकाश नारायण के द्वारा ये लिखा गया है। ए पैसेज टू इंडिया पुस्तक किसने लिखा था दोस्तों? तो ई एम फॉरेस्टर जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे कि इंडियाज स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो विपिन चंद्र, याद रखेंगे Bipin Chandra, option number D. Indian national movement the long term dynamics के लेखक कौन है? तो ये आपके हो जाएंगे Bipin Chandra, option number B इसका सही उत्तर हो जाएगा।
आगे है the rise and growth of economic nationalism in India के लेखक कौन है? तो ये आपके हो जाएंगे बिपिन चंद्र। बिपिन चंद्र का आप अच्छे से याद करके जाएंगे। Out of print newspaper journalist and the business of news in the digital age नामक पुस्तक के लेखक कौन है? प्रोफेसर जॉर्ज ब्रॉक हो जाएगा, option number A. Mother India पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो कैथरीन मेयो द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। मिलान करके बताना है, पुस्तक और लेखक के बारे में दिया गया है, तो इसका ऑप्शन हम यहाँ पे मिला लेते हैं। देखिए the first Indian war Vinayak Damodar Savarkar हो जाएगा और आनंद मठ जो है आपका बंकिम चंद्र चटर्जी हो जाएगा। लाइफ डिवाइन श्री अरबिंदो, साधना जो है आपका रविंद्रनाथ टैगोर हो जाएगा। झंडा गीत किसने लिखा है? तो Shyam Lal Parshad, option number D. Bharat के ध्वज गीत यानी झंडा गान के रचयिता कौन थे? तो श्याम लाल गुप्ता पार्षद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रभक्ति गीत ए मेरे वतन के लोगों किस कवि के द्वारा जो है लिखा गया है? तो प्रदीप द्वारा ये लिखा गया है, याद रखेंगे। आगे है कवि इकबाल जिन्होंने सारे जहां से अच्छा लिखा है, भारत के किस स्थान से संबंधित है? तो ये आपका हो जाएगा पंजाब, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। देखिए मैं थोड़ा सा वीडियो फास्ट कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ कि आप कम समय में अधिक क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे। वैसे बहुत सारा देखेंगे तो एक एक घंटा का वीडियो बना हुआ है तो कोई मतलब नहीं, वैसे आपके पास भी ये किताब है, ये सभी के पास किताब है, लेकिन आप कम समय में अधिक रिवीजन करेंगे तो ये आपको ही फायदा होगा। ठीक है, आपकी आंखों के सामने से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो है गुजरेगा। प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा की रचना जो है किसने किया है? तो अभी मैंने आपको बताया है मोहम्मद इकबाल के द्वारा ये किया गया है। आगे है कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर करना, यह पंक्ति अपनी रचना में किसने लिखा है? तो मोहम्मद इकबाल इसका उत्तर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है कि मैं अनिश्वरवादी यानी अनिश्वरवादी क्यों हूँ, शीर्षक की पुस्तक यानी पुस्तिका लिखी गई है किसके द्वारा? तो भगत सिंह के द्वारा ये लिखा गया है। भारत के, एक सेकेंड, बोला कि भारत के स्वदेशी आंदोलन के दौरान लिखे गए गीत अमार सोनार बांग्ला ने बांग्लादेश को उसके स्वतंत्रता संग्राम में प्रोत्साहित किया और उसे बांग्लादेश ने राष्ट्रीय गा, गान के रूप में अपनाया। यह गीत जो है किसने लिखा था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा ये लिखा गया है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जन गण मन की रचना किसने किया है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह की रचना निम्नलिखित में से कौन सा है? तो Sarojini Naidu, option number C सही हो जाएगा। Landmark in Indian constitutional and national development नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो Guru Mukh Nihal Singh, option number B सही हो जाएगा। कांग्रेस प्रेसिडेंशियल एड्रेसेज के संस्थापक कौन थे? तो G N Natesan, option number A सही हो जाएगा। निम्नलिखित कारागारों में से किस एक में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक डिस्क यानी डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखा है? तो ऑप्शन बताइए।
आंसर हमारा हो जाएगा अहमदनगर फोर्ट जेल हो जाएगा। ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसमें देखिए मिलान करके बताना है, तो हम इसको देख लेते हैं फटाफट। देखिए बात करेंगे ले, लेडी कैथरीन मेयो की बात कर लेते हैं तो मदर इंडिया हो जाएगा। Larry Collins and Dominique Lapierre की बात कर लेते हैं तो फ्रीडम एट मिडनाइट हो जाएगा। Ram Manohar Lohia guilty man of India partition, Jawaharlal Nehru discovery of India इसका उत्तर हो जाएगा। भारत की खोज नामक पुस्तक किसने लिखा है? तो जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। बंदी जीवन पुस्तक का लेखक कौन था? तो सचिंद्रनाथ सन्याल हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आखिरी प्रश्न है, वैसे आ, मैंने आपको बताया एक सौ नब्बे, एक सौ इक्यानवे प्रश्न है, तो आप कमेंट करके बताइएगा कि एक सौ जो मतलब सौ क्वेश्चन तो मैंने कंप्लीट कर दिया है, इक्यानवे और आपका प्रश्न बचेगा ये पुस्तक और लेखक वाला, तो आप कमेंट करके बोलेंगे तो इसको अगले वीडियो में हम कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। Mountbatten and the partition of India पुस्तक के लेखक कौन थे दोस्तों? तो आंसर हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा, Larry Collins and Dominique Lapierre जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो यहीं पर वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताएंगे। अगर आपका कमेंट रहेगा तो बताइएगा कि वीडियो फास्ट करना है या फिर डिस्कशन भी करना है, स्लो करना है, वो आपके ऊपर है। आप जैसा कमेंट करेंगे उसी के हिसाब से मैं इसका सेकंड वीडियो आपको प्रोवाइड कराऊंगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।